हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम आशीष प्रसाद हुआ, INFINITY ACADEMY का संचालक हूँ। मैं आप सभी से एक शख्सियत को मिलाना चाहता हूँ जो रिसेंटली अभी SSC का रिजल्ट आउट हुआ, फाइनल मेरिट लिस्ट, उनका सिलेक्शन हुआ है बीएसएफ में। वो हमारे इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट है और बहुत मेहनत के बाद इनका नौकरी लगा है। तो ये अपने आप को आपसे परिचय कराएंगे।
जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है सूरज राव, मैं पनाहट का रहने वाला हूँ। मैंने अपना ग्रेजुएशन कार्तिक राव कॉलेज से ही किया है। इसके दौरान मैंने सरकारी नौकरी का तैयारी करना भी शुरू कर दिया था। फिर मैंने इसके दौरान बहुत सारे एग्जाम दिए जिसमें मुझे फेल भी हुआ। फिर भी मैंने कोशिश जारी किया और इस बार मैंने SSC crack करके बीएसएफ में अपना पोस्टिंग पाया है।
सूरज, जैसे कि आपने जाना कि सूरज ने बड़ी कठिनाइयों के साथ, जैसे कि उसने कहा कि 14-15 एग्जाम देने के बाद उनका आज इस बार जाकर उनका चयन हुआ है SSC में। तो सूरज, आपको कैसा महसूस हो रहा है अभी आपका चयन हो जाने के बाद, आपके लोगों का क्या बर्ताव है आपके प्रति?
आज मुझ में खुद में ही बहुत ही गर्व फील हो रहा है। साथ ही मेरे माता, मेरे दीदी, मेरे फैमिली सभी मुझे प्राउड फील कर रहे हैं। साथ ही मेरे पड़ोसी, मेरे रिलेटिव सभी के द्वारा गुड विशेष के मैसेज मेरे ओर आ रहे हैं और मुझ में ही बहुत ही गर्व फील हो रहा है खुद में। मैं आज बहुत ही खुश हूँ कि मैंने SSC clear किया और इस पोस्टिंग में आया हूँ। मैं बहुत ही,
जैसे कि आप सभी जान रहे हैं कि सूरज ने बहुत कठिनाइयों से ये नौकरी को हासिल किया है। तो आपको ये बता दूं कि सूरज हमारे बानाहाट चाय बागान से बिलोंग करते हैं और चाय बागान की कठिनाइयों से सभी वाकिफ़ है जो भी डोज वासी है। तो चाय बागान में रहकर सूरज ने किस तरह करके ये नौकरी को हासिल किया है, तो सूरज थोड़ा चाय बागान से आपने चाय बागान में रहकर जिस तरह से आपने नौकरी को पाया है, जो कठिनाइयों से गुजर कर, क्या मतलब कि आपके अंदर संकल्प था, क्या वो शक्ति था जो आपको इतना मजबूती दिया 4 साल तक मेहनत करने के बाद नौकरी मिलना, ये थोड़ा अपने व्यूअर्स को बताइए आप।
जैसे कि मैं चाय बगान से बिलोंग करता हूँ और हमारे गुरुजी आशीष सर हमें हमेशा कहते थे कि हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है पर पाने के लिए बहुत कुछ है। ये वर्ड जो हमारे आशीष भैया बोलते थे वो हमेशा मेरे दिल को छूता था। तो बस उसी के लिए मैंने अपना सब कुछ लगन ये SSC के लिए निछावर कर दिया। मैं सुबह उठता था अपने जीके की शुरुआत से लेकर फिर पढ़ने में मैथ्स वगैरह, मतलब दिन में मैक्सिमम 10-10 घंटा मैं अपने पढ़ाई की ओर देता था। प्लस अपने फिटनेस में भी ध्यान रखता था क्योंकि मैं आर्मी के लिए तैयार हो रहा था। तो सुबह रनिंग वनिंग यही सब कुछ, हेल्दी खाना वाना और पढ़ाई के लेके मैंने पढ़ाई में कभी कंजूसी नहीं की, बस अपना फोकस पढ़ाई में देता था। हर आदमी जो मेरे से बेहतर था मैं उससे कम्पीट करने की कोशिश करता था। मुझे क्लास में मतलब कि मेरे को लगता था जब मैं क्लास में अव्वल आऊँगा तभी जाके मैं इन 1.5 लाख 2-3 लाख लड़कों को पिछाड़ सकता हूँ। तो वही दूसरों को हराने की यही कोशिश में मैं अपने आप को बेहतर बनाते गया और आज इस मुकाम में पहुँचा।
जैसे कि दर्शक आप सभी जान रहे हैं कि सूरज ने किस तरह मेहनत किया, ये अपने बारे में तो बता ही दिया। तो इसी के साथ मैं आप लोग जो भी देख रहे हैं, जो भी कमिंग जनरेशन ये वीडियो को देखेंगे या देख रहे हैं, मैं सूरज को उसके तरफ से आप सभी को आने वाले जीवन काल के लिए प्रेरणा के लिए कुछ बोलना उसको रिक्वेस्ट करूंगा कि वो कुछ बताए, बोले आप सभी को। सूरज, थोड़ा इनको मोटिवेट करने के लिए कुछ आप बताएं।
बस मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि कभी गिव अप मत कीजिएगा। फेलियर सबके ज़िंदगी में आता है, मेरे ज़िंदगी में भी आया था। मैंने 10-15 एग्ज़ाम लिख चुका था, जैसे कभी मेरिट में तो कभी फिजिकल में, कभी कुछ कुछ में रिजेक्ट होता ही रहता था, पर मैंने कभी गिव अप नहीं हारा। मैं हमेशा अपना लगन, अपना मतलब कि खुद में यकीन, उसको खुद में बहुत ही यकीन था कि मैं कुछ कर लूँगा, मैं कुछ एग्ज़ाम क्रैक कर ही लूँगा। मैं बस अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश किया, वैसे ही आप भी कीजिए, कभी गिव अप मत कीजिएगा। हमेशा थिंक पॉजिटिव, हमेशा पॉजिटिव ही सोचे और लगन, हमेशा पढ़ाई, पढ़ाई मेन होता है पढ़ाई, क्योंकि पढ़ाई सब कुछ होता है। अपने ज़िंदगी में पढ़ाई को महत्व दीजिए और अपना एम को फोकस कीजिए।
जैसे कि दोस्तों सूरज ने अपने बारे में बहुत कुछ बताया, मैं आप सभी से कहूँगा कि सूरज ने बहुत ही एक अच्छा बात बोला और ये मेरा बहुत पुराना बात है। देखिए, आपके जीवन काल में आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं है। नौकरी नहीं होगा तो क्या होगा, वही जीवन, वही बगान, वही बस्ती, वही चाय पत्ती, यही सब रहेगा, लेकिन पाने के लिए बहुत कुछ है, ठीक है। तो इसीलिए बोलता हूँ कि आप सब मेहनत कीजिए और पढ़ाई एकमात्र जरिया है जिससे आप अपने जीवन काल को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो मैं अक्सर कहता हूँ लोगों को कि पढ़ाई से ही आने वाला जनरेशन बदल सकता है। अगर आपको आने वाले रिक्रूटमेंट में, जो कि अभी SSC का नोटिफिकेशन आउट है, अगर आपको पढ़ लिख कर और सही गाइडेंस से अगर आने वाले दिन काल में आपको भी नौकरी चाहिए, इसी तरह आप भी बैठ के हमारे बीच अपने आप को इंट्रोड्यूस करें, आप चाहते हैं ऐसा हो, तो कृपया करके हमसे जल्द जुड़े, ठीक है। सही मार्गदर्शन से, सही गाइडेंस से और सही तरीके से पढ़ने से कहीं ना कहीं आपका सफलता मिलने का एक निश्चय रूप होता है। तो इसी के साथ मैं सूरज को बधाई देता हूं कि सूरज, हार्दिक शुभकामनाएं आपको, ठीक है।
Thank you sir.
आने वाले दिन के लिए इनको बेस्ट विशेस, जीवन में ये और सफल हो, ठीक है। और इनका बहुत सपना है अपने माँ को प्लेन में लेके जाना, ठीक है, बुलेट खरीदना, सब पूरा होगा इनका। और ये अपने सोसाइटी, अपने जाति, अपने गांव का और अपने देश का, सभी का नाम रोशन करेंगे, यही उम्मीद करते हैं। धन्यवाद आप सभी को।